नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे खास प्रोग्राम वायरल सच में। इस प्रोग्राम में हम आपको बताते हैं सोशल प्लेटफॉर्म पर फैलने वाली हर खबरों के पीछे का सच, क्योंकि कई खबरें अलग तरह से पेश की जाती है और सच्चाई उसकी कुछ और ही होती है। ऐसी खबरों पर कई बार दर्शक भी विश्वास कर लेते हैं, लेकिन वो विश्वास के काबिल खबरें नहीं होती, तो इसलिए आप लोग भी थोड़ा बच कर रहिए। और हम तो हैं ही अपने प्रोग्राम के जरिए आपको उन खबरों के पीछे का सच बताने के लिए। तो आज भी हम ऐसी ही कुछ खबरें लेकर आए हैं जिसे सुनकर ना सिर्फ आपको हैरानी होगी बल्कि आपको गुस्सा भी आएगा कि इस तरह की खबरें आखिर हो क्यों रही है। तो चलिए शुरुआत करते हैं और जान लेते हैं पहली खबर जो खेसारी से जुड़ी हुई है। खेसारी को लेकर ऐसी खबरें सामने पेश की गई हैं कि खेसारी ने अपने स्टेज शो में पवन का मजाक उड़ाया है, आम्रपाली के गाने का मजाक उड़ाया है, रातें दिया बुताके का। मैं मानती हूँ कि खेसारी की वो वीडियो वायरल हुई है जिसमें खेसारी ने इस गाने का जिक्र किया है, लेकिन क्या आम्रपाली खेसारी के इस बात से खफा हैं? क्या खेसारी को अपनी बात का इस, इस बात का अफसोस है? अगर दोनों से पूछा जाए तो दोनों का जवाब ना ही होगा, क्योंकि दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं और खेसारी आम्रपाली एक साथ काम भी कर चुके हैं। खेसारी के जो भी दर्शकों को हंसाने के लिए खेसारी ने रातें दिए बुताके के बारे में जो कुछ भी बोला है वो सिर्फ दर्शकों को हंसाने के लिए बोला था और आम्रपाली को भी इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ा, जिसने गाना गाया है उसको भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। अभी भी दोनों अच्छे दोस्त हैं, तो फिर क्यों इस तरह की खबरें फैलाकर और आग लगाई जा रही है, आग फैलाई जा रही है? क्योंकि दर्शकों के जहन में खेसारी की वही इमेज रहेगी और वापस से सब एकजुट ही होंगे, तो फिर खबर फैलाने का कोई मतलब ही नहीं है। वहाँ हज़ारों की संख्या में, लाखों की संख्या में लोग होंगे जिन्होंने खेसारी के इस स्टेज शो को देखा होगा, खेसारी की इस बात को सुना होगा, लेकिन किसी ने उस वक्त सवाल नहीं किया, किसी ने उस वक्त कोई जवाब नहीं मांगा। बाद में इस तरह की खबरें फैलने का आखिर क्या मकसद हो सकता है, आप लोग खुद समझ सकते होंगे। या तो थोड़े से लालच के लिए या फिर हो सकता है पब्लिसिटी के लिए। तो ये दोनों ही चीज़ें लेकर दूसरों के बारे में बोलना ठीक नहीं है। तो खेसारी को लेकर ये जो खबरें फैल फैल रही हैं या आप लोग देख रहे हैं वो पूरी तरह से गलत है। आप लोग विश्वास मत कीजिए, क्योंकि जिस तरह से खबरों को पेश किया जा रहा है उस तरह से खबर है ही नहीं। अगली खबर जुड़ी है एक ऐसी अभिनेत्री से जो हाल ही में इंडस्ट्री में एंट्री कर रही हैं अपनी नई नई फिल्मों के ज़रिए, जिनका नाम है smriti sinha, जो अपनी एक्टिंग का लोहा पहले मंगवा चुकी हैं, अपनी खूबसूरती से दर्शकों का दिल जीत चुकी हैं और भोजपुरी सिने अवार्ड से एक बार फिर से भोजपुरी फिल्मों में एंट्री कर रही हैं। लेकिन दूसरी तरफ इनको लेकर ऐसी खबरें फैल रही हैं जिसे जानने के बाद आप भी हैरान हो जाएंगे। जी हाँ, smriti sinha की वापसी को लेकर कई ऐसी खबरें सुनने को मिल रही हैं कि स्मृति ऐसी जिंदगी जीने को है मजबूर, स्मृति वैसी जिंदगी जीने को है मजबूर, शादी के बाद स्मृति के साथ हो रहा है ये वो, इस तरह की खबरें फैलने का क्या मतलब है। खेसा स्मृति ने अ, अभी हाल ही में अपने रिहर्सल के दौरान उनका एक इंटरव्यू सामने आया था जिसमें उन्होंने खुद अपने इंटरव्यू में ये बताया है अपने फैंस को कि मैं अपने परिवार में थोड़ा व्यस्त हो गई थी, जब से शादी हुई वो अपने परिवार में ध्यान देने लगी हैं, लेकिन अब सब कुछ ठीक है तो वो वापसी कर चुकी हैं। लेकिन उनकी शादी हुई तब भी उनकी ज़िंदगी खुशहाल थी, शादी के पहले भी खुशहाल थी, तो कोई वो ज़िंदगी जीने पर मजबूर नहीं हुई है। उनकी ज़िंदगी अभी भी आलीशान है, अभी भी खुशहाल है, लेकिन अब थोड़ी और ज़्यादा खुशहाल हो जाएगी क्योंकि अ, जिन फैंस को इंतज़ार था और स्मृति को भी अपने फैंस का इंतज़ार था, उनसे अब रूबरू हो पाएंगी। और हाल ही में जो उनका इंटरव्यू आया है वो बहुत उत्साह भरा हुआ है, उन्हें बहुत खुशी है कि एक बार फिर से वो दर्शकों को दिख पाएंगी। और उन्होंने बोला है कि अ, इस डब्बे को अभी बंद रहने दो, जब खुलेगा तो सभी को बहुत हैरानी होगी। तो smriti sinha वापस आई हैं, लोगों को खुशी है और सारे फिल्मी सितारों को भी खुशी है कि एक बार फिर से एक बेहतरीन एक्ट्रेस के साथ उन्हें काम करने का मौका मिलेगा। तो बढ़ते हैं आगे, जान लेते हैं अगली वायरल होने वाली खबर और उसके पीछे का सच हम आपके लिए लेकर आ गए हैं जो निरहुआ से जुड़ी हुई है। अ, निरहुआ की दो फोटो को मर्ज करके एक खबर ये भी सामने आई है कि निरहुआ को है भयंकर बीमारी, अब हो गई है ऐसी हालत। निरहुआ अपनी फिल्म की शूटिंग में व्यस्त हैं, उनकी हाल ही में कई सारे फिल्म का फर्स्ट लुक और टीजर भी आपको देखने को मिला होगा। तो अचानक से निरहुआ को ऐसा क्या हो गया? आपके मन में ये सवाल ज़रूर उठोगा, उठा होगा एक बार को कि निरहुआ तो अभी देखने को मिले थे, भोजपुरी सिने अवार्ड में होस्ट कर रहे थे, इतने खुश नजर आए थे, तो अचानक से उन्हें क्या हो गया? दरअसल दो तस्वीरें हैं और दोनों ही तस्वीरें शूटिंग के समय की हैं। शूटिंग के समय हर स्टारों को अलग-अलग किरदार में ढलना पड़ता है, अलग-अलग रूप में नजर आता है, अ, नजर आना पड़ता है। निरहुआ अपनी एक फिल्म में, अ, बाल छिलवा के और थोड़ा मतलब अलग मेकअप में नजर आए थे, जिससे देखने पे ये लगे कि या तो निरहुआ पागल हैं या फिर निरहुआ बीमार हैं। इस तरह के उन तस्वीरों में देखने को मिल रहा है। उन दोनों तस्वीरों को मर्ज करके ये कहा गया कि निरहुआ को है भयंकर बीमारी, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। निरहुआ को कोई बीमारी नहीं है, वो बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल, अ, स्वस्थ हैं और अपनी फिल्मों की शूटिंग में अपनी पूरी स्टार कास्ट के साथ और अपने प्रोडक्शन हाउस के साथ बिजी है धुआंधार फिल्में लेकर आने में। और एक के बाद एक उनकी फिल्में रिलीज होंगी, फिल्मों के ट्रेलर रिलीज होते जा रहे हैं, जैसे आप लोग आने वाले दिनों में देखेंगे। अगर निरहुआ को कुछ होता तो उनके फैंस को पहले खबर लग जाती और आम्रपाली का जो बुरा हाल होता वो अलग। लेकिन अभी निरहुआ को लेकर अगर आपने ऐसी खबर सुनी है तो उस पर विश्वास मत कीजिए। मैं फिर से कह रही हूँ, निरहुआ एकदम स्वस्थ हैं और आप लोगों को हाल ही में लाइव भी देखने को मिले होंगे जब उन्होंने अपनी फिल्म नचनिया, अपनी फिल्म नहीं अपने दोस्त की फिल्म अविनाश की फिल्म को प्रमोट किया और देखने के लिए कहा है।
तो बढ़ते हैं आगे, जान लेते हैं अगली खबर, वायरल होने वाली खबर जिसके पीछे का सच भी हम आपको बताएंगे। दरअसल अ, chintu की अ, मम्मी को लेकर और कल्लू की मम्मी को लेकर, awdhesh mishra और sanjay pandey की पत्नी को लेकर एक चैनल के द्वारा ये खबर दिखाई गई है कि बहुत स्टाइलिश हैं, करती हैं हीरोइनों को फेल, ये वो और ऐसी तमाम खबरें, जबकि कल्लू की मम्मी भी गांव की घरेलू महिलाएं हैं, chintu की मम्मी भी अ, नॉर्मल हैं और अ, sanjay pandey और अ, awdhesh mishra की पत्नियां भी नॉर्मल हैं। हीरोइनों के साथ अलग-अलग तस्वीरें लगाकर अ, दिखाया जा रहा है कि इन चारों लोगों की अ, बैकग्राउंड कैसे हैं, जो कि सरासर गलत है। आपने अगर नहीं देखा है इनके परिवार वालों को, इस तरह की खबरों को फैलाने का कोई मतलब नहीं है। तो अगर आपको भी कोई झूठी तस्वीर दिखाकर इनकी पत्नी और इनकी अ, मम्मी बताया जा रहा है तो आप लोग बिल्कुल विश्वास मत कीजिएगा, क्योंकि अ, बहुत कम समय ऐसा आता है जब इन स्टारों के फैमिली मेंबर्स आपके सामने आए हैं। जैसे chintu हैं तो आप लोगों ने ज़्यादातर chintu के पापा को ही देखा होगा, उनके परिवारजनों में उनकी मम्मी को बहुत कम देखा होगा। अगर कल्लू की बात की जाए तो कल्लू के अ, शेयर करते हैं कभी-कभार अपनी फैमिली की फ़ोटो, जिसमें उनकी मम्मी भी होती हैं और बाकी के भाई बहन भी होते हैं, लेकिन कल्लू की मम्मी भी एक गांव गृहस्थ की अ, महिला हैं और एक घरेलू महिला हैं। तो हीरोइनों से कंपेयर ना ही किया जाए तो बढ़िया है। कल्लू की मम्मी भी घर में ही रहती हैं और आप लोगों ने उनको इवेंट्स में कम देखा होगा। अक्सर रिकॉर्डिंग स्टूडियो में कल्लू के साथ उनके पापा ही आते हैं, उनकी मम्मी नहीं आती हैं और उनके बड़े भाई को आप अक्सर कल्लू के साथ घूमता हुआ देखते होंगे। वहीं अगर <coughs> इंडस्ट्री के दो विलन्स की बात करें, awdhesh mishra और sanjay pandey की, तो इन दोनों की वाइफ को भी आपने बहुत कम देखा होगा या शायद देखा भी ना हो, क्योंकि अवधेश और अ, sanjay pandey को अगर आप फॉलो करते हैं तो ये लोग अपने फैमिली की पिक्चर शेयर करते हैं जिसमें आपको इनकी wives देखने को मिली होंगी, लेकिन किसी भी इवेंट या पार्टी में आप लोगों ने इनकी वाइफ को शायद ही देखा हो। और अ, अगर आपने देखा है तो आपने देखा होगा वो भी हाउस वाइफ है, सुंदर है, मैं मना नहीं करती, लेकिन हीरोइनों से कंपेयर करके, बोल्ड से कंपेयर करके दिखाना बिल्कुल भी सही बात नहीं है। वेल, बढ़ते हैं आगे, जान लेते हैं अगली खबर जो जुड़ी है इंडस्ट्री की आइटम क्वीन और लकी गर्ल आम्रपाली दुबे से। अ, आम्रपाली दुबे को लेकर ऐसी खबरें दिखाई गई कि आम्रपाली को निरहुआ ने निकाला घर से धक्के देकर बाहर, जो कि सरासर गलत है। अ, आम्रपाली और निरहुआ में कितनी अच्छी दोस्ती है, कितना अच्छा याराना है, ये सालों सालों से आप लोग देख रहे होंगे। जब से दोनों ने निरहुआ हिंदुस्तानी की शुरुआत एक दूसरे के साथ की है, तब से दोनों ने एक दूसरे का साथ किसी भी परिस्थिति में नहीं छोड़ा है। और अ, यहाँ तक कि आम्रपाली बेशक से अपनी पत्नी के साथ अभी तक नजर ना आए हों, लेकिन आम्रपाली का पीछा या आम्रपाली के साथ वो कभी नहीं छोड़ते, किसी इवेंट में, किसी पार्टी में, अपने फिल्म में या फिर अपने रियल लाइफ में या फिर अपने सोशल पेजेस पर हमेशा आम्रपाली के साथ ही निरहुआ नजर आते हैं। इसलिए दर्शकों के मुंह पर भी हमेशा दोनों का नाम एक साथ रहता है।
अगर दर्शक आम्रपाली बोलेंगे तो साथ में निरहुआ भी ज़रूर बोलेंगे और निरहुआ बोलेंगे तो आम्रपाली भी ज़रूर बोलेंगे। तो ऐसे दोनों में कोई गलतफहमी हो ही नहीं सकती, कोई परेशानी हो ही नहीं सकती कि दोनों साथ में नज़र ना आए या फिर निरहुआ उनको अपने घर से निकालें, क्योंकि आम्रपाली को देखा जाता है कई बार निरहुआ के घर में। एक बार आम्रपाली ने होली का सेलिब्रेशन भी निरहुआ के घर में किया था और बहुत कम ऐसे चीज़ें होती हैं, हमेशा अक्सर दोनों को एक साथ फिल्म के सेट पर, रिकॉर्डिंग स्टूडियो में, डांस स्टूडियो में एक साथ देखा जाता है। लेकिन आम्रपाली निरहुआ के घर बहुत कम जाती हैं और जाएंगी भी तो ये तो दावे के साथ है कि निरहुआ अपने घर से तो उन्हें नहीं निकालेंगे, क्योंकि इतने सालों का साथ है जो हमेशा आगे भी बरकरार रहेगा। तो अगर इस तरह की खबरें आप सुन रहे हैं तो आप उन पर भी विश्वास मत कीजिए, क्योंकि आम्रपाली को निरहुआ ना तो घर से निकाल सकते हैं और ना ही निरहुआ को कभी आम्रपाली घर से निकाल सकते हैं, क्योंकि दोनों बहुत अच्छे, सच्चे और पक्के दोस्त हैं। तो ये थी आज की वो वायरल खबरें जिनके पीछे का सच हमने आपको बता दिया है। अगले प्रोग्राम में फिर से होगी मुलाकात ऐसे ही वायरल होने वाली खबरों के साथ, लेकिन तब तक के लिए आप हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
Next9news bhojpuriya के सब्सक्राइब करी और लेटेस्ट अपडेट खातिर बेल के आइकन वाला बटन दबाई।